प्रकृति इश्वर इहां पर स्तूप किया है छोट ऐसा फूलों की धेर इतनी प्यार से जिया जा सकता है अलग-अलग मत अलग-अलग भाव लेकिन समभाव इकत्रित भाव सुन्दर है पुष्प की समाहर हरी की अलग-अलग अईडिन्टिटी है किसी की कलर किसी की साथ संपूर्ण रूप से एक नहीं है किसी की गठन समान नहीं है कोई भी शब्द इसको व्यक्खा नहीं कर सकते है अगर तुम समा जाते हो इस सब्द्य में ऐसे कैसी समभव है इतनी पुष्प छोटा से बड़ा सब अलग, रंग से अलग, शेप से अलग मन भावुख हो जाता है, सत्यमुखी हो जाता है इसलिए कहते हैं प्रकृति गुरु है अगर तुम देखना चाहो तो पहले देखना चाहोगे तो देखोगे देखोगे तो प्रतीत होगा इतनी स्ट्रेंग्ध एक इतनी सी वीज लगा दिया बहुत बड़ा महीरु में परिवर्दीत हुआ फल आने वाला ब्रिक्ष है तो फल भी बहुत परिमानाया है इतनी सी वीज कितनी कठिनाई से जूचे होंगे पत्थर में मिट्टी में आने के लिए क्या स्ट्रेंग्ध होती होगी इसकी अंदर यह लिए शक्ती समाहित है यह शक्ती प्रकाश होना भी संभव है पत्ते अलग, रंग अलग, शेप अलग, साइज अलग जो जीव से बात नहीं हो पाती जो प्रान प्लैन नहीं कर सकता जो प्रान मनन नहीं कर सकती ओ प्रान में इतनी शक्ती उसके बाद जाओ कोई इंसेक्स में जिसकी प्रान की इजहारों कर सकता है अपने बचाने की कुछ कारेक्रमों कर सकता है जो पुश्पो पत्ते नहीं कर पाते है ओ भी अंदरूनी दिया हुआ है ओ आपने आपको डिफेंस कर पाए किसी में थोड़ी काटा है किसी में ऐसे गम मेटरियल होती है मधुमक्षी बहुत सारे एक साजीव उस तब अपने को आपना मानता है अजीव है इंसान कोई इंसान इंसान को आपना नहीं मनता क्योंकि इंसान में स्ट्रेंग्थ है सोचने की खुद की शक्ति जागरूत करने की साधन अपत्थ में उचल सकता है उसकी पास साधन है वो जान सकते है वो साधन तयार कर सकते है ये जीव नहीं कर सकते है ना पुश्पप ना ब्रिक्षन ना छोटी ये से कोई किरा मकुरा इसलिए इनसान इतना कर पाएगा इसलिए इनसान की शीशु बहुत लाचार है बाकि कोई भी जीव की शीशु इतनी लाचार नहीं है वो उटके हिल सकता है, अपना खाना खा सकता है बहुत थोड़ी help में वो बड़ा हो जाता है इंसान कभी बड़ा होता ही नहीं है उसको हमेशा मदद चाहिए क्योंकि वो छोटा जोम्रा में नहीं रहा वो unlimited को टच करना चाहा वो साधन तयार करना चाहा अपने में इतना शक्ति उन पे है जो संपोर्णता को वो समा सकता है वो जीव में उतना ही है वो घर बना सकता है वो बच्चे को बड़ा कर सकता है फूड को स्टोर कर सकता है बचने के लिए काट सकता है तो भी एक क्या आर्किटेक्ट्रल एक हानी कौम बनाता है वो एक से एक माप में समान होता है जियोमेट्री तो इनसान बाद में समझा ऐसे कोई चहरा नहीं है ऐसा कोई रूप नहीं है, रंग नहीं है जो प्रकृति में नहीं है और इनसान ने गड़ा है इसलिए प्रकृति इश्वर है ये प्रकृति की हर एक जीव की शक्ती में तुम अगर परक करो तो तुम्हें धीरे धीरे समझाएगा फिर तुम में कितनी शक्ती होगी जो साधन को तयार भी कर सकते है काट भी सकते है जीवन दान भी कर सकते है